एक और दुकानदार भी हमारे साथ मौझूद है इन से भी बात कर लेए ते असलाम लेकूं वालेकुम असलाम सर आपका नाम? अरसलान अरसलान भाई मुझे बताएं कि पीमते मुस्तकिल बढ़ नहीं हैं आप मुझे दो कीमते बता दीजिए पहली दोर पर एक तो जिन्दा मुर्गी और दूसरा तैयार मुर्गी जिन्दा मुर्गी 500 रुप है और गोश जोई 700 रुप है जितना भी काम दा दुकंदार तो पिस गिया क्योंकि अब दुकाने बंद करने के सिवा और कोई चारा नहीं है गोश सस्ता है इतना भी काम है सब गोश्व जब जब आपकश प्राइट से सही जब हाँ जब कहने लगें लगें बिल्कुल ऐसे ही है बिल्कुल अच्छा आपने कहा के दुकानदार पिस रहा है अब दुकानदार की अगर आपने बात करी दिये और आप चुके दुकानदार है तो आप उनको मुझसे बात करते हुए तो रीप्रेजन करी रहे हैं हर दुकान पर अलग क्यों है चिकन उसके कुरें प्रॉसस में एक चूजा मुर्गी बन रहा है वहां से ॉलिक अवांकी जिप से निकलने था। पूरे प्रॉसेस में आपको सूरवार इस महंगाई का किसको समझे तोटल जो हमारे फार्मर भाई हैं लेकिन फार्मर भाई भी क्या करेंगे जब उनको फीड़ी महंगी मिलेगी यानि महंगाई तो फीड़ कर रही है तो हकिकत है इस फीड़ वाली बात में तो हकिकत है आठ बिचार पूरा गड़े लोग कह रहे हैं कि यहीले बहाने और इनके जो हर शेहर के कमिशनर्ज उते हैं उनके साथ बैठा के हैं और साथ ही चुके फार्म हाउसे होते हैं इनके अमीर लोगों तो लेना देना इनका चल रहा होता है तो प्रूमत अपने हिसाब से तायून करव ये ये सा कुछ की बेनी ये वे झाल